बच्चों, सुप्रभात। आज मैं आप लोगों को हिंदी भाषा अभ्यास से मस्त कलंदर व नन्ही चिड़िया, जो कि अभ्यास तेरह में था, पेज फिफ्टी सिक्स पढ़ाने जा रही हूँ। इसके पहले वाले क्लास में हम लोग पेज फिफ्टी फाइव पढ़े थे, जिसमें ये पढ़े थे कि मस्त कलंदर पाठ में बच्चों ने चिड़ियाघर में जो जानवर देखे उनके नाम लिखिए और पाठ मस्त कलंदर और नन्ही चिड़िया में आए शब्दों के सही रूप लिखिए। इसको आप लोग अच्छा से बनाकर भेजे थे, फिर भी थोड़ा और ध्यान देने की ज़रूरत है। कहीं कहीं त्रुटियाँ थी। अब मैं पेज 56 शुरू कर रही हूँ। आप लोग हिंदी भाषा अभ्यास का बुक खोल लीजिए। सबसे ऊपर में एक चित्र दिया हुआ है, जिसे ध्यान से देखने की ज़रूरत है। इसमें कौन सा जानवर है बच्चों? गिलहरी। क्या आपने गिलहरी पहले देखा है? ज़रूर देखा होगा। गिलहरी देखने में कम मिलती है, लेकिन ये शाकाहारी जानवर है और बहुत फुर्ती रहता है इसमें, बहुत तेज भागती है। अगर कोई गिलहरी नहीं देखे होंगे तो अपने मम्मी पापा से बोलकर गिलहरी देख लीजिएगा। थर्ड, चित्र देखकर खाली स्थान भरिए। देखो, एक गिलहरी और उसके डैश बच्चे। इसमें क्या करना है बच्चों? खाली स्थान जो दिया हुआ है उसको चित्र देखकर भरना है। जैसे देखो, एक गिलहरी और उसके डैश बच्चे। यहाँ पर एक गिलहरी है और उसके कितने बच्चे हैं? एक, दो, तीन, चार। चार बच्चे हैं। तो यहाँ पर हम लोग चार लिख देंगे। चार बच्चे। वह दौड़ दौड़ कर अपने घर में खाना जमा कर डैश हैं। सबको देख रहे हैं ना कि खाना जमा कर रहे हैं, बहुत खाना जमा कर लिए हैं सब दौड़ दौड़ कर। तो यहाँ पर लिखेंगे रहे हैं, हैं तो लिखा हुआ है, रहे लिखेंगे। खाना जमा कर रहे हैं।
र, ह, एकार रहे हैं। उसके बाद वर्षा का मौसम आने वाला डैश। यहाँ हम लोग देख रहे हैं कि वर्षा का मौसम आने वाला है तो है लिखेंगे खाली जगह में। ह हमें ऐकार है। ये समझ गए बच्चों आप लोग। अब फोर्थ देखते हैं। डिब्बे में से सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे कीजिए। ये डब्बा है और इसमें कुछ शब्द दिए गए हैं। शब्द को देख करके वाक्य को पूरा करना है। समझदार, लाएगी, बाहर, बूंदे। क, वर्षा आते ही डैश पड़ने लगेगी। वर्षा आते ही क्या पड़ने लगेगी? जब वर्षा आती है तो क्या पड़ती है? क्या समझदार पढ़ने लगेगी या लाएगी पढ़, पढ़ने लगेगी या बाहर पढ़ने लगेगी या बूंदे पड़ने लगेगी? तो इसमें करेक्ट आंसर है बूंदे पड़ने लगेगी। तो सही शब्द डिब्बे में से चुन लिए बूंदे। ब, बड़ी ऊ की मात्रा, चंद्र बिंदु, द, एकार बिंदु। गिलहरी डैश नहीं जा पाएगी। गिलहरी डैश, डैश में क्या भरना है? समझदार, लाएगी या बाहर? बाहर। गिलहरी बाहर नहीं जा पाएगी। यहाँ बाहर ही अप्रोप्रिएट लगता है, सटीक है, इसलिए हम लोग बाहर लिखेंगे। ब, ब में आकार, ह, र, बाहर। उसके बाद ये दोनों तो हो गया, बूंदे भी हो गया, बाहर भी हो गया। अब समझदार और लाएगी बच गया है। ग, खाना कैसे डैश, समझदार या लाएगी। यहाँ क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है, प्रश्नवाचक चिन्ह, तो यहाँ पे लाएगी होगा। खाना कैसे लाएगी। ल, ल में आकार, ए, गी, खाना कैसे लाएगी। ये हो गया। अब घ बच गया। घ को कैसे लिखेंगे? गिलहरी बहुत डैश है। गिलहरी बहुत समझदार है। एक ही बच गया है समझदार, तो यहाँ पर समझदारी होगा। गिलहरी सचमुच बहुत समझदार जानवर होती है। गिलहरी बहुत समझदार है। स म झ द, आकार, र हो गया। तो ये हम लोग लाएगी और समझदार भी भर दिए, चारों भरा गया। बच्चे, क्या आप लोगों को समझ में आया? क, वर्षा आते ही बूंदे पड़ने लगेगी। ख, गिलहरी बाहर नहीं जा पाएगी। ग, खाना कैसे लाएगी? घ, गिलहरी बहुत समझदार है। आप लोगों को पाठ समझ में आ गया होगा। पेज 56 और पेज 57 पर अब आते हैं, देखते हैं उसमें क्या है। पांचवा, उदाहरण के अनुसार वाक्य बनाइए। इसमें उन उदाहरण का हम मदद लेंगे, उदाहरण क्या दिया हुआ है और उस अनुसार वाक्य को बनाएँगे। ये बहुत आसान है बच्चों, ध्यान से सुनिएगा। क, चिड़िया दाना लाई है। चिड़िया दाना लाई है का उदाहरण है चिड़िया दाना लाती है। ठीक उसी तरह हम लोग बनाएँगे, ख पढ़ेंगे, गिलहरी खाना लाई। तो इसका क्या होगा? गिलहरी खाना लाती है। गिलहरी खाना लाती है। गिलहरी खाना लाती है। ठीक उसी तरह ग में क्या है? बतख ने डुबकी लगाई। इसका आंसर क्या होगा? बतख डुबकी लगाती है। ये आप लोग खुद बना लीजिएगा बच्चों, बतख डुबकी लगाती है। उसी तरह यहाँ घ देखते हैं। घ, मैंने किताब पढ़ी, मैं किताब पढ़ता हूँ। अंगा, मैंने झूला झूला, मैं झूला झूलता हूँ। मैं झूला झूलता हूँ झूलता हूँ। उसी तरह नेक्स्ट कैसे है? च, मैंने सबको नमस्कार किया, मैं सबको नमस्कार करता हूँ। मैं सबको नमस्कार करता हूँ। मैं सबको नमस्कार करता हूँ। आप इस तरह बनाएँगे। समझ में आ गया बच्चों? तो पेज 56 और पेज 57 आपका होमवर्क है। कोई भी परेशानी होने से पूछिएगा और इसको बना करके भेजिएगा। हिंदी भाषा अभ्यास का पेज 56 एंड 57। धन्यवाद।